सर, एक बड़ी एक्सपेंडिचर हमारी है सैलरीज़ की। आपने देखा होगा महंगाई किस हद तक बढ़ चुकी है, फिर टैक्सेस भी फेडरल गवर्नमेंट ने बढ़ा दिए हैं। तो हमने बड़ा गौर विचार किया इस चीज़ के ऊपर कि सैलरी इंक्रीज़ क्या होनी चाहिए। फेडरल गवर्नमेंट ने अक्रॉस the board 25% grade 1 to 17 और 22% 1 to 16 और 17 अबव 22% की। पंजाब हुकूमत ने भी कल बजट अनाउंस किया, उन्होंने भी यही इंक्रीज़ की। हमने बैठ के बड़ी डिटेल्ड वर्किंग की। हमने देखा कि जो मिनिमम सैलरी हम रखना चाह रहे हैं, वो आगे उस पर आऊँगा, जो हम रिकमेंड कर रहे हैं वो 37,000 रुपये हो। अच्छा, 37,000 रुपये अगर मिनिमम सैलरी करते हैं तो हम सरकारी मुलाजिम को भी तो 37,000 रुपये दें। अगर हम 25% बढ़ा रहे थे तनख्वाह, ग्रेड 1 to 6 वाले सबसे ज़्यादा वल्नरेबल तबका था हमारा, तो वो जो एंट्री लेवल थी उसकी तनख्वाह इस वक्त 28,000 रुपये है, वो 4,000 के करीब बढ़ के या 34,000 बन रही थी, 37 नहीं बन रही, 33,000 समथिंग बन रही थी। तो हमने क्या किया है कि ग्रेड 1 to 6 की 30% तनख्वाह बढ़ाई है। ऑन टॉप ऑफ it, अगर 30% तनख्वाह बढ़ने के बाद भी 37,000 रुपये नहीं बनती, इसलिए कि अगर आज मैं ग्रेड 1 में नौकरी करूं तो मुझे तकरीबन 32-32,500 रुपये ये 30% बढ़ने के बाद मिलेंगे, और एक तरफ मैं कह रहा हूं कि 37,000 मिनिमम वेज होनी चाहिए, तो हम एज पर्सनल पे उन लोगों की जिनकी 37,000 से कम तनख्वाह है, हम एक पर्सनल पे एक डिफरेंशियल का देंगे ताकि उनकी मिनिमम तनख्वाह 37,000 रुपये हो जाए। ये सारे एम्प्लॉयज़ के साथ होगा और ये अफेक्ट होगा ग्रेड 1 to 6 तक, 6 के बाद ये <coughs> नहीं होगा। ग्रेड 7 से 16 की तनख्वाह हम 25% बढ़ा रहे हैं in line with other provinces, हम 1 to 6 की, और 17 से ऊपर उनकी हम 22% जो कि बाकी प्रोविंसेस ने किया है उतनी तनख्वाह बढ़ा रहे हैं। इसके साथ साथ हम पेंशन्स हैं उसमें 15% का इजाफा पेंशन्स में भी कर रहे हैं।